Hindu धर्म में वैशाख पूर्णिमा का अत्यधिक महत्व है। इस पूर्णिमा के दिन अगर घर में कुछ वस्तु लाया जाए तो माता लक्ष्मी स्वयं आती है। आइए पंडित जी से जानते हैं कौन सी वस्तु लाया जाए।
वैशाख मास परम पावन मास है। इसमें विभिन्न धार्मिक कार्य किए जाते हैं। इसमें ग्रह की कुलदेवी के लिए, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए और भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रसन्न करने के लिए विभिन्न प्रकार के धार्मिक आयोजन घरों में, मंदिरों में किए कराए जाते हैं। इसमें जो पूर्णिमा आ रही है, विशेष पूर्णिमा है, वैशाख शुक्ल पूर्णिमा, शुद्ध पूर्णिमा है और यह पूर्णिमाओं में सर्वश्रेष्ठ पूर्णिमा है। वैशाख शुक्ल पूर्णिमा 22 एवं 23 तारीख को हम सभी को प्राप्त हो रही है। क्योंकि उदया तिथि 23 तारीख को है तो व्रत जो है 23 तारीख के दिन धारण किया जाएगा। वैशाख पूर्णिमा में कई ऐसी चीजें हैं जो घर में यदि हम लाएं तो उससे शुभता, प्रभुता एवं अखंडता हमारे घर में प्रवेश करती है। इसमें सर्वप्रथम है चांदी। चांदी का सिक्का, लक्ष्मी जी वाला चांदी का सिक्का यदि हम घर में लाते हैं तो हमारे घर में लक्ष्मी की, शीतल लक्ष्मी, शुद्ध लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। और पीतल का हाथी यदि हम घर में लाते हैं इस दिन तो लक्ष्मी के साथ नारायण की भी प्रसन्नता होती है। नारायण प्रसन्न होकर के उस घर में सदा सदा के लिए वास करते हैं। घर में प्रसन्नता के लिए श्रीयंत्र इस दिन लाया जाए, स्फटिक अथवा तांबे के पत्र पर श्रीयंत्र लाया जाए तो वह भी सर्वश्रेष्ठ माना गया है। सदग्रंथ, अच्छे ग्रंथ, अच्छी पुस्तकों का लेने के लिए भी यह एक बहुत श्रेष्ठ मुहूर्त माना गया है। इसलिए पूर्णिमा पर यह सब चीज़ों में से जो आपको बने, जो चीज़ की घर में आवश्यकता है वह चीज़ लाएं और अपने घर में सुख समृद्धि ऐश्वर्य का वास करें।